हेलो दोस्तों, नमस्कार। सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने vedaclasses पर। दोस्तों, आज हम BRO SKT की पाँचवीं क्लास कर रहे हैं और आज की क्लास में हम कुछ कम टॉपिक लेंगे, क्योंकि कम टॉपिक लेने से आपको जो लोड होता है वो कम हो जाता है। एक साथ ज़्यादा चीज़ें पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। हम दो या तीन टॉपिक से ज़्यादा किसी भी क्लास में अब नहीं करेंगे, क्योंकि इससे क्या होगा कि हमारी जो क्लास होगी वो थोड़ी जल्दी क्लास आएगी। जैसे अभी एक सप्ताह लग जाते हैं क्लास को आने में, तो जब हम टॉपिक्स कम लेंगे तो क्लास जल्दी आएगी और हमें नोट्स बनाने में आसानी होगी, यानी कि जल्दी नोट्स बन जाएगी, तो हम आपको क्लासेस भी जल्दी ही प्रोवाइड करवा देंगे। दूसरा इसका फ़ायदा ये होगा कि जो आपकी क्लासेस काफ़ी दिनों में आती थी तो वो नहीं होगी, जल्दी क्लासेस मिलेंगी और आपकी जो वीडियोस 30 मिनट 35 मिनट तक की जाती थी तो वो वो वीडियोस आपकी 10 मिनट 15 मिनट में हो जाया करेगी, क्योंकि 30-35 मिनट की वीडियोस आप लोग देख भी नहीं पाते हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाता है और मेहनत हमें ज़्यादा करनी पड़ती है। तो इसलिए हमने सोचा है कि जो हमारे टॉपिक्स होंगे वो एक दो या अधिक से अधिक तीन टॉपिक हम लेंगे और उसी को हम अच्छे से पढ़ेंगे, क्लासेस जल्दी जल्दी आएंगी तो आपका मन भी रेगुलेशन एक बना रहेगा। तो आज की जो हमारी पाँचवीं क्लास है इसमें हम आज पढ़ने वाले हैं सामग्री अनुरोध नोट, बिल ऑफ मटेरियल और इसके सामग्री को कैसे हम, यानी कि जो हमारे स्टोर में जो भी गोदाम में जो सामान रखा रहता है, जो मटेरियल्स रखे रहते हैं, उनको हम इशू कैसे करते हैं, यानी कि उनको हम जारी कैसे करते हैं। आज की इस क्लास में हम सिर्फ तीन चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो पहले हमारा सामग्री अनुरोध नोट। सामग्री अनुरोध नोट को हम मटेरियल रिक्विजिशन नोट भी कहते हैं, यानी कि मटेरियल को जारी करने के लिए एक अनुरोध होता है। तो जो आपका सामग्री अनुरोध नोट है यह किसी सामग्री को प्राप्त करने के लिए एक लिखित मांग पत्र होता है, यानी कि हम स्टोर से या हमारे स्टोरेज विभाग से जहां पर हमारी चीज़ों को स्टोर किया जाता है उस विभाग से हम एक अनुरोध कर रहे हैं जो कि लिखित में होगा, और यह अनुरोध किस प्रकार का होगा, औपचारिक होगा, यानी कि ऑफिशियल होता है। और यह जो सामग्री अनुरोध नोट होता है यह उत्पादन विभाग से सामग्री को, जो भी सामग्री वहाँ पर निर्दिष्ट होती है या जो भी सामग्री की ज़रूरत होती है जिस मटेरियल की, उसकी आपूर्ति के लिए यह जारी किया जाता है। उत्पादन विभाग का मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि जहाँ पर चीज़ें बनती हैं, उत्पादन विभाग से मतलब ये है कि जहाँ पर भी कोई भी चीज़ें आपका निर्माण कार्य हो रहा है। जैसे आपके यदि हम पर्सनल बात करें तो आपके बीआरओ की अगर हम बात करें तो बीआरओ जो भी हमारे अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, यानी कि जैसे हमारे पड़ोसी देशों के साथ जो सीमाएं हैं, तो वहाँ पर या पहाड़ी इलाकों में हर जगह पर डिफेंस के लिए या आर्मी के लिए सड़क निर्माण का कार्य करता है हमारा बीआरओ। तो बीआरओ के सड़क निर्माण में जो भी चीज़ें आएंगी, व्हीकल का हो गया, कंक्रीट का हो गया, या जो भी मशीनरी होंगी, तो वो सारी चीज़ें एक जगह पर रखी जाएंगी। तो आपका जो यानी कि जो आपका यहाँ पर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हो गया, तो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट क्या हो गया, सड़क निर्माण का एक प्रकार से उत्पादन विभाग का कार्य करेगा। तो आपका वह डिपार्टमेंट स्टोर से अपनी चीज़ों की आपूर्ति के लिए एक मांग पत्र जारी करेगा, जिसे हम सामग्री अनुरोध नोट कहते हैं। और इस सामग्री अनुरोध नोट के आधार पर जो हमारा स्टोर कीपर होता है वह मटेरियल्स को इशू करने के लिए, मटेरियल्स को जारी करने के लिए अधिकृत हो जाता है। यानी कि यह जो आपका यह नोट होता है यह एक प्रकार का अनुरोध पत्र है, यानी कि रिक्वेस्ट होती है कि यह सामान हमें जारी किया जाए। तो जब यह स्टोर कीपर के पास आते ही वह सामान को जारी करने के लिए अधिकृत हो जाता है या सक्षम हो जाता है। यानी कि जब तक यह नोट स्टोर कीपर को नहीं मिलता है तब तक स्टोर कीपर कोई भी सामान जारी नहीं कर सकता है। और ये जो आपका नोट होता है, सामग्री अनुरोध नोट होता है, इस नोट में उस सामान की, यानी कि जो सामान आपसे मांगा गया है उस सामान की सारी की सारी जानकारी होती है। जैसे उस सामान का कोड होता है जो हमने पहली क्लास में पढ़ा था, सभी सामानों का हम स्टोर में रखने के लिए क्लासिफिकेशन और कोडिफिकेशन करते हैं, जिससे कि हमें सामानों को प्राप्त करने के लिए, मटेरियल को प्राप्त करने के लिए आसानी हो। तो यहाँ पर इस सामग्री अनुरोध नोट में ये सारी चीज़ें भी होती हैं। जैसे सामान का कोड होता है, सामान की मात्रा होती है यानी कि कितनी क्वांटिटी में चाहिए। यदि कोई चीज़ काउंटेबल है यानी कि हम उसकी गिनती कर सकते हैं तो उस गिनती करने वाले सामान की संख्या लिखी होगी, दस पीस चाहिए, पंद्रह, सौ, पचास, पाँच सौ, इस तरह से। और यदि उसको हम वेट कर सकते हैं यानी कि उसको हम तौल में लेते हैं तो उसकी भी मात्रा लिखी होगी, पचास किलो, पच्चीस किलो या पचहत्तर किलो, एक क्विंटल जितना भी आपको रहेगा। तो सामान की मात्रा, सामान का कोड और उसका क्या कार्य होगा, ये सारी चीज़ें हम सामग्री अनुरोध नोट में दर्ज की जाती है। और ये सामग्री अनुरोध नोट जब प्राप्त होता है स्टोर कीपर को, तो सामान को जारी करने से पहले स्टोर कीपर सारी की सारी चीज़ों को बिन कार्ड में ये सारी जानकारी बिन कार्ड में फिल करता है। बिन कार्ड भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि बिन कार्ड में जो सामग्री सामग्री की जानकारी होती है वह कब फिल की जाती है, सामग्री को इशू करने से पहले। यानी कि आपके पास कोई मटे नोट आया कि हमें ये सामान देना है, तो पहले आप उस चीज़ को अपने बिन कार्ड में नोट करेंगे, एंट्री करेंगे, उसके बाद आप मटेरियल्स को इशू करते हैं। ठीक है, तो जब आप बिन कार्ड में ये जानकारी फिल करते हैं या दर्ज करते हैं तो इसी सामग्री अनुरोध के अनुसार उस मटेरियल का कोड, उस मटेरियल की मात्रा यानी कि क्वांटिटी और वह किस काम के लिए मंगाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें आप भी अपने बिन कार्ड में नोट करेंगे। ठीक है, आगे की बात हो गया। तो यह जो सामग्री आपकी अनुरोध नोट होता है, सामग्री अनुरोध नोट, इसको हम तीन प्रतियों में तैयार करते हैं। ठीक, कितने प्रतियों में? तीन प्रतियों में तैयार की जाती है। और यह जो तीन प्रतियां होती हैं तो एक प्रति आपको स्टोर डिपार्टमेंट को, एक प्रति कास्टिंग विभाग को और एक प्रति बनाने वाले या भेजने वाले विभाग को दी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन कौन सी हो गया, यानी कि यह क्या हो गया, स्टोर हो गया, कॉस्टिंग विभाग यानी कि लागत लेखा विभाग या अकाउंटिंग विभाग विभाग भी कह सकते हैं। और दूसरा और तीसरी जो प्रति होती है ये जहाँ से आपका मटेरियल, यह जहाँ से आपकी यह नोट आई है। तो यह हुआ आपकी सामग्री अनुरोध नोट। इसके आगे का जो हमारा है वह है बिल ऑफ मटेरियल, यानी कि जो भी हमारी सामग्री होगी उसका बिल।
तो आपको यह उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाला जो है सामग्री अनुरोध नोट, मटेरियल रिक्विजाइजेशन नोट है, यह आपको क्लियर हो गई होगी। तो यह जो हमारा बिल ऑफ मटेरियल होता है, यानी कि मटेरियल का बिल, सामग्री का बिल, जिससे आप लोग कहीं पर सामान लेने जाते हैं किराने की दुकान पर या कहीं और कहीं शॉपिंग करने, तो आपको एक बिल दिया जाता है, तो वह भी एक प्रकार का बिल ऑफ मटेरियल होता है। तो बिल ऑफ मटेरियल उस सामग्री के बारे में कुछ उसमें आवश्यक निर्देश दिए रहते हैं, सामग्री का कोड दिया रहता है, उसकी मात्रा दी रहती है। ये सारी चीज़ें हम उसमें बिल ऑफ मटेरियल में नोट करते हैं, जो कि किसी विशेष कार्य या सेवा के लिए आवश्यक होती है। तो जो आपका बिल ऑफ मटेरियल होगा, इसमें आप यदि कहीं पर कोई सामान लेते हैं और उसका बिल लेते हैं, जैसे यदि आपने कभी मोबाइल परचेज़ किया होगा, यदि आप नया मोबाइल या कोई भी नई सामान चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक सामान अगर लिए होंगे तो उसमें एक आपको बिल ज़रूर दिया रहता है। यदि आपने कहीं भी एक दवा ली होगी, यानी कि सिरप वगैरह लिए होंगे, तो उसमें भी आपको एक अंदर पर्चा मिलता है। तो उस पर्चे में आपको सारी की सारी चीज़ें दिया रहता है, यानी कि हमारी जो दवाई है या कोई भी हम इलेक्ट्रॉनिक सामान है, जैसे आप अगर आपने मोबाइल लिया तो उसमें आपका सारा चीज़ दिया रहता है कि एक शॉर्ट डिटेल में कि हम किस प्रकार से इसको यूज करते हैं, इसमें क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। उसका जैसे मोबाइल लिए तो I M E I उसका सामग्री कोड हो गया, उसकी मात्रा लिखी रहती है, यानी कि एक, एक मोबाइल हमारा है और उसकी अन्य जो सामग्रियाँ लिखी रहती हैं ये एक बिल में लिखी रहती हैं। इसके अलावा आपका एक रूल बुक भी होता है, तो रूल बुक अलग है, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ बिल ऑफ मटेरियल की बात कर रहा हूँ। यदि आपका पक्का बिल हो यानी कि ऑफिशियल बिल होगा, तो ये सारी चीज़ें उसमें लिखी रहती हैं। फिर स्थानापन्न सामग्री, स्थानापन्न सामग्री का मतलब है constitute material. Constitute material means होता है कि यदि कोई ओरिजिनल सामान नहीं है तो उसके बदले में आप कोई अन्य सामान को यूज कर सकते हैं जो कि आपके ओरिजिनल सामान के जितना ही काम करेगा। आपने एप्पल के डुप्लीकेट सामान बहुत सारे देखे होंगे, यानी कि एप्पल का जैसे आप यदि आईबड लेते हैं, कोई हेडफोन लेते हैं एप्पल का, तो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार के लगभग आता है एप्पल का। लेकिन आपको जो उसकी बताते हैं फर्स्ट कॉपी है, सेकंड कॉपी है, वह आपको पंद्रह सौ, दो हज़ार या जहाँ भी आप जिस तरह से देखते हैं उस हिसाब से मिल जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि यदि आप दूर से देखते हैं जो आपकी कॉन्स्टिट्यूट सामग्री होती है तो उसमें ज़्यादा अंतर समझ में नहीं आता है, लेकिन आपका जो काम होता है वह काम चल जाता है। यानी कि आपने एप्पल हेडफोन ओरिजिनल ना लेकर उसकी कॉपी ले ली तो भी आपका काम ये हो गया कि यानी कि यदि सामने वाले को पता नहीं है या आपने जब तक बताया नहीं तो आपका काम आराम से चल रहा है। तो यह क्या आ जाता है स्थानापन्न सामग्री। लेकिन जो आपकी स्थानापन्न सामग्री होती है या कॉन्स्टिट्यूट मटेरियल होता है उसको तभी हम यूज़ करेंगे जब हमारी ओरिजिनल मटेरियल नहीं होगा, और जब हम अपना बिल बनाएंगे तो अपने बिल में इस चीज़ को भी हम नोटिस देंगे या हम उसको मेंशन करेंगे, उसमें हम दर्ज करेंगे, ये चीज़ लिखित में देंगे कि यह ओरिजिनल सामान नहीं था, इसलिए ओरिजिनल सामान के जगह पर हमने यह कॉन्स्टिट्यूट आपको उपलब्ध करा दिया है। ठीक है, यानी कि जब आप जॉब कर रहे हैं तब की बात मैं कर रहा हूँ उस हिसाब से। और यह जो आपका बिल ऑफ मटेरियल होता है यह भी किसके द्वारा, योजना विभाग, यानी कि जहाँ पर ये सारी चीज़ें उत्पादन विभाग योजना विभाग के द्वारा ही यहाँ पर ये भी बनाया जाता है। और उत्पादन योजना विभाग अभी मैंने सामग्री जो आपका निरोध नोट होता है उसमें भी मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर भी कोई काम लग रहा है वह पर्टिकुलर चीज़ के लिए क्या हो जाएगा, उत्पादन योजना विभाग हो जाएगा। तो जो आपका बिल ऑफ मटेरियल होता है यह सामग्री का दस्तावेजीकरण करने या कार्य निष्पादन की एक विधि है। यानी कि जब आपका बिल बनकर तैयार हो जाता है तो कहने का मतलब यह है कि आपने उस सामान को पूरी तरह से खरीद लिया है, परचेज कर लिया है, यानी कि आपका वह कार्य कंप्लीट हो चुका है, यानी कि निष्पादित हो चुका है। तो आपका एक प्रकार से डॉक्यूमेंटेशन भी हो गया, दस्तावेजीकरण भी हो गया और आपके सामान साथ साथ यानी कि एग्जीक्यूट भी हो गया, वह आपका काम भी पूरा हो गया। तो एक प्रकार से बिल ऑफ मटेरियल जो होता है वह किस प्रकार का होता है, सामग्री का दस्तावेजीकरण करने के लिए और कार्य निष्पादन की विधि को एग्जीक्यूट करने के लिए होता है। और इसकी जो बिल ऑफ मटेरियल है इसको चार प्रतियों में तैयार किया जाता है, यानी कि इसकी चार कॉपी बनाई जाती है बिल ऑफ मटेरियल। ठीक है, इसका आप शॉर्ट फॉर्म भी याद रख के चलिए, बिल ऑफ मटेरियल यानी कि बी ओ एम भी कहा जाता है इसका, बिल ऑफ मटेरियल। तो इसकी जो होती है चार प्रतियां तैयार की जाती हैं, चार कॉपी तैयार की जाती है, जिसमें एक आपको भंडार विभाग यानी कि स्टोर को भेजी जाती है, दूसरा परचेज डिपार्टमेंट, तीसरा कॉस्ट यानी कि जहाँ पर आपकी लागत होती है कॉस्ट विभाग को, और चौथी उत्पादन विभाग को, जहाँ से जहाँ पर यह सामान आपका जाएगा, जहाँ पर इसकी सामान की ज़रूरत है। तो बिल ऑफ मटेरियल की चार प्रतियाँ तैयार की जाती हैं। इसके आगे है सामग्री को जारी करना। अब आपका ये काम हो गया है तो हम मटेरियल्स को इशू कैसे करेंगे, यानी कि हम हमें जब मटेरियल जारी करना है तो उसको हम क्या करेंगे। यहाँ पर जो मटेरियल जब हम जारी करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि पहला है सामग्री की आवश्यकता अनुसार योजना, यानी कि जो सामग्री हम इशू करने जा रहे हैं, जो मटेरियल हम जारी करने जा रहे हैं, उसके अनुसार उसको जारी करने के लिए हमारी क्या योजना होगी। यानी कि अगर कोई बहुत ही भारी भरकम या बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सामान है तो उसको हम किस प्रकार से प्लानिंग करें, कोई हमारा सामान बिना किसी खतरे के यदि बहुत ज़्यादा भारी भरकम है या बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है तो उसको हम कैसे जल्दी से जल्द निराकरण कर सकें बिना किसी नुकसान या बिना किसी खतरे के।
सामग्री की मांग होती है, यानी कि कितना सामग्री है, तो जो आपका बिल ऑफ मटेरियल में लिखा गया होगा कि किस प्रकार से हमारी सामग्री बिल ऑफ मटेरियल में दी गई है, कितना हमें आवश्यक है, तो ये सारी चीज़ें हम सामग्री की मांग यानी कि सामग्री के बिल या बिल ऑफ मटेरियल में हम देखते हैं। ठीक है, तो और जो आपका बिल ऑफ मटेरियल होता है तो यह चीज़ें क्या होगी, आपके एक सक्षम प्राधिकारी द्वारा ही जारी की जाती हैं। सामग्री का आंतरिक ऑडिट, जब सामान को हम इशू करते हैं तो सामग्री का ऑडिट भी करते हैं। जब हमने बिला वो बिन कार्ड पढ़ा था, बिन कार्ड, तो उस टाइम फिर भी हमने यही देखा था कि सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि बिन कार्ड में एंट्री करते हैं, उसके बाद हम एक इंटरनल ऑडिट तब भी करते हैं, यानी कि उसी का यह एक पार्ट है। तो इंटरनल ऑडिट करने में उस टाइम पर फ़ायदा हमें ये होता है कि हमारे कितने सामान बचे हुए हैं और कितने हमें इशू करने हैं, तो दोनों को माइनस करने पर हमें यह भी पता चल जाता है कि कितने सामान हमें बचेंगे लास्ट में। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपके पास कोई हंड्रेड पीस सामान रखा हुआ है, हंड्रेड पीस में आपको फोर्टी फाइव पीस के ऑर्डर आ गए, तो आप इन दोनों को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, और माइनस करने के बाद आप फिर बताएंगे कि हमारे पास कितना बचा, फिफ्टी फाइव और बचा है कोई भी सामान। तो इस प्रकार से सामग्री का जो होता है वो हम ऑडिट करते हैं। तो किसी सामग्री को जारी करने से पहले उसका ऑडिट करना चाहिए, जिससे सामग्री की संख्या में कमी या वृद्धि को जाना जा सके। यानी कि जब आप मटेरियल को इशू कर रहे हैं, जारी कर रहे हैं, मटेरियल को अपने स्टोर से कहीं भेज रहे हैं, तो उसमें कमी आएगी, और कोई सामान यदि आप बाहर से मंगा रहे हैं तो वो भी स्टोर में ही आएगा, तो वहाँ पर आपकी वृद्धि हो जाएगी। अपव्यय का नियंत्रण यानी कि कंट्रोल ऑफ वेस्टेज, जो भी हमारा वेस्ट होता है तो उसको नियंत्रित करना, यानी कि क्यों हमारा मटेरियल ख़राब हो रहा है, क्यों हमारा मटेरियल वेस्ट हो रहा है, उसको जानना और उसको कंट्रोल करना, जिससे कि हमें नुकसान से बचा जा सके। निर्धारित मानक से अधिक अपव्यय नहीं होना चाहिए, यानी कि आपको एक मानक तैयार करना होता है या आपके उच्च अधिकारियों से, सीनियर्स से आपको एक स्टैंडर्ड्स दिया जाता है कि इतने सामान हैं, तो मान लीजिए आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, हंड्रेड सामान है, तो हंड्रेड सामान में आपको सिर्फ पाँच परसेंट ही प्लस माइनस कर सकते हैं, यानी कि पाँच परसेंट ही आपका वेस्ट हो सकता है, किसी भी स्थिति में उससे ज़्यादा वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो उसको आप लोग पूरी जांच करेंगे, पूरी सूची तैयार करेंगे। यदि उससे ज़्यादा होता है तो आप एक सूची तैयार करते हैं, यदि कोई डिफरेंस आता है तो एक आप सूची तैयार करते हैं कि हमारे स्टोर में इतना डिफरेंस आया, यानी कि जो हमारा अपव्यय था, जो हमारा वेस्ट था, वह निर्धारित मानक से ज़्यादा हो गया है। तो उसके लिए एक अलग से आपका सूचना तैयार की जाती है, अलग से आपका टीम तैयार की जाती है, जिसकी वजह से अपव्यय का नियंत्रण या वेस्ट को कंट्रोल किया जा सके। अब ये सारी चीज़ें होने के बाद हमारे सामग्री को जारी किया जाता है। जो भी आपको बिल ऑफ मटेरियल में दिया रहेगा, जो भी आपका अनुरोध में लिखा रहता है, उसके अनुसार आप अपनी सामग्री को प्रतिपूर्ति करते हैं, अपनी सामग्री को जारी करते हैं। उसके साथ में एक बिल भी बनाकर आप उस संबंधित डिपार्टमेंट को भेजते हैं। तो आज के लिए इतने ही टॉपिक थे। आज मैंने क्लास जो है वो छोटी रखी है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लास जैसा मैंने बताया बहुत लंबी हो जाती है, तो आप लोगों को पढ़ने में या वीडियो देखने में थोड़ी परेशानी आती है। और वीडियो का सामने थोड़ा स्ट्रक्चर भी चेंज किया है, तो ये सारी चीज़ें हमने चेंज करा था। और आपको जो पीडीएफ है इसकी वह हमारे टेलीग्राम लिंक से मिल जाएगी। सारी की सारी जो टेलीग्राम की टेलीग्राम है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जितने भी आपके लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहीं पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।